तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है दीप और आप सभी का दीप टेक्निकल में स्वागत दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सैंसंग के एंड्रोड फोन के बारे में तो दोस्तो अगर आपके पास सैंसंग का एंड्रोड फोन है तो उसमें Samsung वालों ने Android phone को upgrade कर दिया जिससे दोस्तों अब आपको Android 10 version मिलेगा तो दोस्तों अगरा भी तक आपने अपना Android phone अपग्रेट नहीं किया तो अपग्रेट कर रहे जिए दोस्तों अपग्रेट के बाद आपको कुछ नए फीचर मिलेंगे जिससे आपको फाइदा होगा तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप अपने फोन को किस तरह से अपग्रेट कर सकता है बिल्कूर असानी से तो दोस्तो अप्ग्रेट करने के लिए आपको करने क्या कि आपको अपनी सेटिंग से में जाना है तो दोस्तो अब आपको नीचे स्वाइप करना स्वाइप करने के बाद दोस्तो यहां पर आपके सामने अपडेट का ओप्शन आ जाएगा तो दोस्तो यहां पर आपके सामन जिस मोबाइल से मैं वीडियो रिकोडिंग कर रहूं दोस्तों मेरा सेंप्सेंग का जेशिक्स प्लस इसमें अफग्रेट नहीं आया और जो फोन को मैं अभी ले रहा हूं सेंप्सेंग का M30S है तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या अफग्रेट मिला है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप अपने स्क्रीन को स्वाइब करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिले का जिससे दोस्तों आप अपने फोन को स्विच का उप्सेंस दीखाई देखा तो दोस्तों परसनल डिसकोवर उप्सेंस में आपको का फायदा कि आप आपका न makes कैसे रिमूव करें तो दोस्तों इस डिस्कावर एप को आपका कोई फाइदा नहीं है इसमें कोई भी आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला तो इसे कैसे रिमूव करें तो रिमूव करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको यहां पर सैट्री डोट पे का उप्शन दिखा दोस्तों इसे off करने के बाद यह जो यहां के जो setting आप यहां से automatically remove हो जाएगी जिसे आपको कोई भी परसानी नहीं होगी तो दोस्तों बात करते कि आपके कुछ cameras में upgrade कर दिये गए जिससे आप अपने samsung के जो android phone के camera उसमें कुछ नए जो features आ चुके हैं दोस्तों जिससे आप अपने phone को use कर पाएंगे तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं जो आपका जो फोन बिल्कुल अच्छा बना दी कुछ नए नए features आपके लिए लेकर आता रहूँगा अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किये तो लाइक करें जी और चैलेंग को सब्सक्राइब करें जो दोस्तों आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में